Hello and welcome to World Affairs. मैं हूं Prashant Dhawan और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं agni prime missile के बारे में। agni-prime missile DRDO का इतना स्पेशल क्यों है, इस पर इतनी बातचीत क्यों हो रही है, ये क्यों कहा जा रहा है कि अग्नि वन मिसाइल से ये बहुत ज़्यादा बेहतर है। ना सबसे पहले यहाँ पे आपको समझना होगा कि अग्नि मिसाइल्स की जो सीरीज़ है, यहाँ पे आपको मीडियम रेंज से लेकर इंटरकॉन्टिनेंटल रेंज के मिसाइल मिलेंगे और ये सब डेवलप किए गए हैं under the integrated guided missile development programme, जिसको हेड किया था the legendary scientist doctor A P J Abdul Kalam ने। और यहाँ पे आप देख पाओगे ये है अग्नि सीरीज के छह मिसाइल्स। छह इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि अग्नि जो सिक्स है, जिसको सूर्य मिसाइल भी कहा जाता है, इस पर अभी ट्रायल चल रहे हैं, ये अभी डेवलपमेंटल स्टेज पर है, इसका आज तक कोई टेस्ट हुआ नहीं है। ऑपरेशनल मिसाइल की अगर हम बात करें तो यहाँ पे अग्नि वन, टू, थ्री, फोर और फाइव। रेंज आप अगर देखो अग्नि वन मिसाइल की तो ये है सेवन हंड्रेड से लेकर ट्वेल्व हंड्रेड किलोमीटर्स तक और अग्नि फाइव की मैक्सिमम रेंज बताई जाती है अराउंड एट थाउजेंड किलोमीटर्स। Now यहाँ पे आप पूछेंगे ये जो स्मॉल रेंज मिसाइल है इनकी आवश्यकता क्यों है? देखो ऑब्वियस सी बात है, अगर आपको शॉर्ट डिस्टेंस में अटैक करना है तो वहां पे आपको शॉर्ट रेंज मिसाइल चाहिए होंगे, क्योंकि अग्नि टू मिसाइल आप अगर देखो तो इसका टारगेट दो हज़ार किलोमीटर से कम आप रखोगे तो अटैक करने में प्रॉब्लम आएगी। तो शॉर्ट रेंज मिसाइल दुनिया भर में आपको मिलेंगे और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है किसी भी कंट्री की मिलिट्री का। उसके अलावा एक और फैक्टर ये भी है कि शॉर्ट रेंज मिसाइल का जो वजन है ये काफ़ी कम होता है। अगर आप देखो अग्नि फाइव को तो इसका वेट हो सकता है अराउंड फिफ्टी थाउजेंड के जी, वेरास अग्नि वन का जो वेट है ये रफली अराउंड ट्वेल्व थाउजेंड के जी। तो मतलब कि कम वजन होगा तो इनको ट्रांसपोर्ट करना भी रिलेटिवली होता है आसान। और हाँ, सिंस यहाँ पे हम बात कर रहे हैं रेंज की, आप सबसे मैं क्वेश्चन पूछूंगा। मैं चाहता हूं आप सब लोग कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन करें। लाइक्स तीस हज़ार के भी ऊपर पहुंच जाते हैं, बहुत सारे व्यूज आ जाते हैं, मगर यहाँ पे मैं चाहता हूं कि आप सबकी पार्टिसिपेशन भी हो। सागरिका मिसाइल के बारे में आपने सुना होगा, जिसको हम के फिफ्टीन मिसाइल भी कहते हैं, सबमरीन से लॉन्च होने वाला मिसाइल है। इस मिसाइल की रेंज क्या है आपको लिखना है कमेंट सेक्शन में। आपकी ऑप्शंस हैं one hundred kilometres, seven hundred and fifty kilometres, fifteen hundred kilometres या फिर two thousand kilometres. Answer the question in the comment section below. सही आंसर मैं आपको दूंगा वीडियो के एंड में। नाउ अग्नि वन पे अगर हम फोकस करें तो आपको पता है कि इस यूनिट की कॉस्ट है अराउंड थर्टी फाइव करोड़ रुपीस और इसको ओवरऑल हम बहुत बार टेस्ट कर चुके हैं। मगर अग्नि वन की प्रॉब्लम यह है कि सिंस यहाँ पर एक कैनिस्टर सिस्टम नहीं है तो इसको ट्रांसपोर्ट करना काफ़ी मुश्किल रहता है। एक शॉर्ट रेंज मिसाइल के हिसाब से आप अगर देखो तो ये काफ़ी ज़्यादा वजनी है, twelve thousand K G is a lot of mass. तो इसलिए डीआरडीओ ने यहाँ पर यह सोचा कि अग्नि मिसाइल को हमने डेवलप किया था 1990s में, अब हम 2021 से भी आगे आ गए हैं, तो टाइम आ चुका है कि अग्नि वन का एक लेटेस्ट वेरिएंट बनाया जाए। तो डीआरडीओ इसलिए आज के समय काम कर रहा है agni-prime पर। agni-prime हर लिहाज से अग्नि वन से बेहतर है। जहां पर अग्नि वन की सिर्फ एक सिंगल स्टेज है, agni-prime की है दो स्टेज, मतलब कि लॉन्च पे कंट्रोल आपको थोड़ा सा ज़्यादा मिलेगा। उसके अलावा agni-prime में आपको मिलेगा कैनिस्टर वर्जन। अब यहाँ पे आप कहोगे मैंने दूसरी बार बोला है कैनिस्टर वर्जन। कैनिस्टर होता क्या है, मिसाइल को किस तरीके से ये ज़्यादा सेफ और बेहतर बनाता है। पहली बात तो फोटो में देख लो, यहाँ पे आप देख पाओगे इसको कहते हैं कैनिस्टर। अब, अब यहाँ पे आप कहोगे ये तो एक कवर लग रहा है एक मिसाइल का, तो यहाँ पे आप बिल्कुल ठीक समझ रहे हो। कैनिस्टर बेसिकली एक कवर ही होता है एक मिसाइल का। कैनिस्टर के बिना आप अगर मिसाइल को कैरी करोगे तो हमेशा डर ये रहता है कि आउटसाइड जो भी पार्टिकल्स होते हैं, फॉर एग्जांपल बारिश है, स्नो है, डस्ट होती है, ये मिसाइल में प्रॉब्लम्स ना क्रिएट कर दे। तो जो कैनिस्टर है ये फॉरेन ऑब्जेक्ट से एक मिसाइल को बचाता है, मतलब कि शॉक वाइब्रेशन से बचाता है। जी हाँ, मान के चलो आप अग्नि वन मिसाइल को कैरी कर रहे हो एक ट्रक पे, रास्ते में जो सड़क है बहुत ज़्यादा ख़राब है, लगातार शॉक्स लग रहे हैं मिसाइल को, डेंजरस है, मिसाइल के इंटरनल स्ट्रक्चर के लिए भी ख़राब है। तो कैनिस्टर काफ़ी हद तक जो शॉक है उसको भी अब्जॉर्ब कर लेता है, स्प्रिंग्स होते हैं अंदर बहुत सारे, वेदर भी स्टेबलाइज रखता है और स्नो और रेन से भी मिसाइल को बचाता है। और यहाँ पे आप देख पाओगे इस तरीके से कैनिस्टर काम करता है। ये यहाँ पे कैनिस्टर, ये ऊपर इसका कवर हो गया और यहाँ पे इस तरीके से मिसाइल लॉन्च होता है। सो यहाँ पे आप समझ गए कि agni-prime missile का एक कैनिस्टर वर्जन भी अवेलेबल होगा। तो क्या ये भारत में पहली बार हो रहा है कि हमारे मिसाइल में कैनिस्टर लगेगा? तो इसका आंसर है नहीं। इससे पहले हमारे बहुत सारे मिसाइल्स पे हम कैनिस्टर यूज़ कर चुके हैं। अग्नि सीरीज़ की अगर हम बात करें तो आपको याद होगा रिसेंटली हमने 2018 में agni 5 missile को टेस्ट किया था विद अ कैनिस्टर। यहाँ पे आप देख पाओगे India conducts canister based test firing of Agni 5 ballistic missile. ये आपके सामने इमेज है, ये है agni 5 missile और ये नीचे है इसका कैनिस्टर। तो डेफिनेटली agni-prime को एडवांटेज मिलता है कैनिस्टर मिसाइल से। उस, उसके अलावा इसका जो वजन है अग्नि वन से काफ़ी कम है। स्पेसिफिकली कितना कम है ये डीआरडीओ ने भी बताया नहीं है, क्योंकि I think अभी इन द फ्यूचर और ये इसका वेट रिड्यूस करने की कोशिश करेंगे। मगर इसका वेट अगर आप मान के चलो टेन थाउजेंड के जी से हम कम कर लेते हैं, that will be a huge achievement. क्योंकि आप खुद समझ सकते हैं, क्योंकि अगर मान लो एक टाइम पे आप पहले कैरी कर सकते थे, पहले अगर मान लो हम लोग ट्रांसपोर्ट कर सकते थे एक टाइम पर फाइव अग्नि वन मिसाइल, तो अब इसकी जगह हम ट्रांसपोर्ट कर पाएंगे छः agni-prime missile. इस सब के अलावा इस मिसाइल में एक खासियत ये भी है कि जो टेक्नोलॉजी यूज़ की जाएगी इसको डेवलप करने में वो है कटिंग एज। इसमें बहुत सारे जो नेविगेशन सिस्टम्स हैं वो हम यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं। वो नेविगेशन काफ़ी हद तक अग्नि फोर और अग्नि फाइव जैसे होंगे। यहाँ पे आप देखोगे the two stage solid fuel missile, हाँ ये भी जान लो, आपके माइंड में क्वेश्चन आ सकता है कि अच्छा पहले तो सॉलिड फ्यूल था सिंगल स्टेज, अब दो स्टेज आ गई, तो इसमें क्या कोई लिक्विड स्टेज है? तो इसका आंसर है नहीं, दोनों सॉलिड फ्यूल्ड होंगे और इनमें होगा state of the art navigation system based on advanced ring laser gyroscopes. तो मतलब कि जो इसकी एक्यूरेसी है, जो इसका प्रिसिशन है, टारगेट ढूंढने की क्षमता, इसको हिट करने की क्षमता, ये काफ़ी हद तक बेहतर होगी अग्नि वन से। So in every way shape और form it is a better missile. मेरे ख्याल से कोई बड़ी बात नहीं है कि इन द फ्यूचर DRDO पूरी अग्नि सीरीज का एक मॉडर्न वर्जन रिलीज करे। इसमें ऑब्वियस ही बात है अग्नि 4 और अग्नि 5 का तो कुछ नहीं होगा क्योंकि ऑलरेडी ये काफ़ी मॉडर्न है, मगर 2 3 में भी ये काफ़ी इंप्रूवमेंट कर सकते हैं। नाउ यहाँ पे आप पूछेंगे कि क्या ये agni-prime missile तैयार हो चुका है, क्या आर्मी इसको ऑलरेडी यूज़ कर रही है? तो इसका आंसर है नहीं, अभी इसका टेस्ट होगा जून 28 और जून 29 को, और उम्मीद यहाँ पर यही है कि बहुत ही जल्द ये ऑपरेशनल यूज़ में आ जाए, इंडियन आर्मी इसको यूज़ करना स्टार्ट कर दे, क्योंकि एक शॉर्ट रेंज मिसाइल जिसकी रेंज 1000 से लेकर 1500 के आसपास की है, ये बहुत यूजफुल होगा नियर लाइन ऑफ कंट्रोल और near line of actual control. और हाँ, अब वापस आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि सागरिका के फिफ्टीन मिसाइल की रेंज क्या है, तो सही उत्तर यहाँ पे है 750 किलोमीटर्स। और आपको अगर इस वीडियो की PDF चाहिए, लगातार नोटिफिकेशन चाहिए मेरी हर वीडियो की, तो टेलीग्राम ऐप पर जाओ, गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लो और यहाँ पे सर्च करो एट धवन सर, और ये जो टेलीग्राम चैनल है इसको ज्वाइन कर लो। मेरी सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन यहाँ पे आपको मिलेगी। उसके अलावा this is the best way to stay connected, तो ज्वाइन करिए टेलीग्राम चैनल। ऑलरेडी करीब 2 लाख के आसपास लोग ज्वाइन कर चुके हैं। एंड फाइनली यहाँ पर मैं ये भी ऐड कर दूं कि आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे SSC, bank, railways, IIT, any examination, simply जाओ Unacademy डॉट कॉम पे और यहाँ पे जो ओरिजिनल प्राइस है ये पे मत कर देना, यूज़ करो यहाँ पे प्रोमो कोड PD10 और प्राइसेस आपके इतने हो जाएंगे आफ्टर द डिस्काउंट. यहाँ पे आप देख पाएंगे हर एग्जाम में आपको डिस्काउंट मिलेगा। इस महीने हज़ारों बच्चों ने यूज़ किया है PD10 to save money, because money saved is money earned. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.